सांस्कृतिक नगरी अल्मोडा को अस्ट भेरव नो द्रुगा की नगरी भी कहा जाता है यहां द्रुगा के अलगलग सुरूपों के नो मंदर शहर के चारो और स्थापित हैं इन्ही में से एक ऐसा मादुरुगा का मंदर जो ना केवल शर्द्धालूं को बलकि वैग्यानिकों को भी अपनी और आकरशित करता है अल्मोडा से खरीब 10 किलो मिटर दूर कसार देव का मंदर है जो कयास यानि कश्यप परवत में स्थित है यहां आने वाले शर्द्धालूं को प्राकर्तिक सौंदर के साथ आध्यात्मिक शान्ती भी मिलती है इस मंदर की महत्ता इसी बात से बढ़ जाती है कि देवी मा के इस मंदर में ऐसी अध्भुद शक्तियां है बताय जाता है कि मंदर के आसपास के क्शित्र वैन एलन बेल्ट है जहां धर्ती की भीतर विशाल भू चुम्बकिये पिंड है इस पिंड में विद्ध चार्ज करणों की परत होती है जिसे जानने और समझने के लिए लंबे समय से नासा के वैग्यानिक अध्यन कर रही है माना जाता है कि ये स्थान दुनिया का तीसरा ऐसा स्थान है जहां खास चुम्बकिये शक्तियां विद्यमान है जो मनुष्य को सकारत्मक उर्जा प्रदान करती है सुआमी विवेका नंद भी 1890 में ध्यान के लिए कुछ महीनों कासर देवी आये थे कासर देवी मंदर की महिमा और अपार शक्ति से बड़े बड़े खगोली है एवं भू गर्व वेग्यानिक भी हैरान है अल्मोडा इस्थित कसार देवी मंदर और दक्षुन अमेरिका के पेरू इस्थित माचू पिच्चू वा इंगलेंड के स्टोन हैंग में अदभुद समानिता हैं ये अदुतिय चुमकिय शक्ति के केंदर भी है तो ये वर्ल्ड में तीन जगा हैं माचू पिचू पेरियू में स्टोन हैंज इंगलेंड और ये कसार देवी ये यहां की खास सिबाब तो क्या अध्यात्मिक दुश्चिश जगा है और यहां आके एक शान्तिक अनुभूती लोगों को होती है जिसका उधारन स्वामी वेक अनंजी है जिन्होंने यहां मेटेशन किया बतादे की कसार देवी क्रेंक रिज के लिए भी प्रिस्द्ध है ये इस्थान 1960-1970 के दशक में हिप्पी आंदूलन का प्रभाव भी इस क्षेतर में पड़ा था वहीं मंदर से जुड़ी एक पवरानेक मानेता है कि इसे स्थान से मा भगवती ने शुब निशुम दानवों का वद करने के लिए कात्यानी रूप धरा था मा दुर्गा ने देवी कात्यानी का रूप धारन करके दोनों राक्षसों को संगहर किया था तब से ये स्थान विशेश माने जाता है पंजाब केसरी टीवी के लिए अलमोडा से निर्मल उपरिति की रिपाउट करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद